नमस्कार, आज 21 अक्टूबर है और इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे देश दुनिया से प्रकाशित होने वाली समाचार पत्रों की और उनमें छपे खबरों की। तो सबसे पहली खबर हमने हिंदुस्तान के राष्ट्रीय संस्करण से ली है। इसमें लिखा है कि उत्तराखंड में तेरह और की मौत, आठ ट्रैकर लापता, बारिश भूस्खलन से कुल 55 की मौत, हेलीकॉप्टर से ट्रैकर दल की तलाश। उत्तराखंड में बुधवार को बारिश के बाद भूस्खलन और बर्फबारी में दबकर तीन पोर्टर समेत तेरह लोगों की मौत हो गई। इस आपदा में अब तक कुल 55 लोगों की जान चली गई है और वहीं उत्तरकाशी के हर्षिल से छितकुल गए आठ ट्रैकर समेत पंद्रह लोग लापता भी हैं। गृह मंत्री अमित शाह आज हवाई सर्वेक्षण भी इन इलाकों का करने जा रहे हैं। देश भर में बनेगा 200 हवाई अड्डों का नेटवर्क। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कुशीनगर में बुधवार को उत्तर प्रदेश को तीसरे अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की सौगात दी। उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में देश में 200 एयरपोर्ट और सी प्लेन पोर्ट का नेटवर्क तैयार होगा। पाँच हवाई अड्डों पर विमान अकेडमी भी खुलेगी। आर्यन खान व अन्य को जमानत से इनकार। क्रूज ड्रग पार्टी मामले में आरोपी आर्यन खान की जमानत याचिका फिर खारिज हो गई। एक विशेष अदालत ने बुधवार को अरबाज मर्चेंट और मुनमुन धमीचा को भी जमानत देने से इनकार कर दिया। इस निर्णय के खिलाफ आर्यन के वकील हाईकोर्ट पहुँचे। धमीचा के वकील भी हाईकोर्ट पहुँचे, पर देर हो जाने से अर्जी दाखिल नहीं हो पाई। जम्मू कश्मीर में चार आतंकी ढेर, जवान शहीद। सुरक्षा बलों ने बुधवार को जम्मू कश्मीर में लश्कर ए तैयबा LET के उन दो कमांडरों सहित चार आतंकवादियों को ढेर कर दिया जो प्रवासी मजदूरों की हत्या में शामिल थे। पुलिस ने यह जानकारी साझा की। एक पुलिस अधिकारी ने बताया कि शोपियां के दड़गढ़ में मुठभेड़ में दो आतंकी मारे गए, जबकि दो आतंकवादी कुलगाम जिले में मुठभेड़ में मारे गए। उन्होंने कहा कि दो सप्ताह में अब तक पंद्रह आतंकवादी मारे गए हैं। इस बीच शोपियां अभियान में एक सैनिक भी शहीद हो गए, जबकि दो अन्य घायल हैं। राष्ट्रपति तीन दिवसीय यात्रा पर पटना पहुँचे। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद तीन दिवसीय यात्रा पर बुधवार को दोपहर में वायुसेना के विमान से पटना पहुँचे। पटना एयरपोर्ट पर राज्यपाल फागू चौहान, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव समेत सरकार के कई मंत्रियों ने उनकी अगवानी की। एयरपोर्ट से वे सीधे राजभवन गए। गुरुवार को विधानसभा भवन में शताब्दी वर्ष समारोह में वो शामिल होंगे और सदन में विमर्श ही संसदीय प्रणाली का मूल है विषय पर उनका संबोधन होगा। पटना हाईकोर्ट में सात नए जजों ने ली शपथ। पटना हाईकोर्ट में बुधवार को विभिन्न हाईकोर्ट में स्थानांतरित होकर आए तीन जजों ने पद की गोपनीयता की शपथ ली, जबकि पटना हाईकोर्ट में वकालत करने वाले चार वकीलों ने भी जज पद की शपथ ली। सभी नए जजों को सुबह ग्यारह बजे पटना हाईकोर्ट की नई बिल्डिंग शताब्दी भवन स्थित लॉबी में हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल ने पद की गोपनीयता की शपथ दिलाई।
स्वास्थ्य मंत्री बोले, आयुर्वेदिक चिकित्सा महाविद्यालय खोलने के लिए प्रयास तेज, दरभंगा, भागलपुर और बक्सर के आयुर्वेदिक कॉलेज फिर से होंगे शुरू। बिहार में दरभंगा, भागलपुर और बक्सर आयुर्वेदिक चिकित्सा महाविद्यालय फिर से शुरू होंगे। इन कॉलेजों में पुनः आयुर्वेदिक चिकित्सा की पढ़ाई होगी। वर्तमान में ये तीनों महाविद्यालय बंद हैं। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने बुधवार को बताया कि आयुष चिकित्सा को बढ़ावा देने को लेकर राज्य सरकार गंभीर है और दरभंगा, भागलपुर और बक्सर के आयुर्वेदिक कॉलेजों में फिर से पढ़ाई शुरू की जाएगी। सात जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। मौसम विभाग की ओर से गुरुवार को उत्तर बिहार के सीतामढ़ी समेत सात जिलों मधुबनी, सुपौल, पूर्णिया, अररिया, किशनगंज व कटिहार में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार उत्तर पश्चिम बिहार के पश्चिम चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज में एक से दो स्थानों पर बारिश हो सकती है। उत्तर मध्य हिस्से की सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर के अलावा उत्तर पूर्व के सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा और कटिहार के एक से दो स्थानों पर बारिश के आसार हैं, जबकि पटना और दक्षिण पश्चिम के जिलों के अलावा दक्षिण मध्य बिहार में मौसम शुष्क रहेगा। दसवीं व बारहवीं के परीक्षार्थी बदल सकते हैं परीक्षा केंद्र। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने दसवीं और बारहवीं के बोर्ड परीक्षार्थियों को परीक्षा केंद्र बदलने का विकल्प दिया है। अगर कोई परीक्षार्थी अपने मूल स्कूल वाले शहर में नहीं है, ऐसे में वह उस शहर से टर्म एक की परीक्षा में शामिल हो सकता है जहां वर्तमान में वह रह रहा है। बोर्ड परीक्षार्थी को किसी तरह की दिक्कत न हो, इसके लिए सीबीएसई ने परीक्षा केंद्र बदलने का विकल्प दिया है। चिंता की बात, पटना के अस्पतालों में फंगल संक्रमण के मरीजों की संख्या बढ़ी। दो वर्ष के बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक में बढ़ रहा है यह संक्रमण। और फंगल संक्रमण का प्रकोप बढ़ गया है। चर्म रोग के मरीजों में पचास फीसद मरीज केवल इसी बीमारी के हैं। एनएमसीएच के चर्म रोग विभाग के ओपीडी में तीन सौ मरीज आए, जिनमें एक सौ अड़तालीस मरीज सिर्फ फंगल संक्रमण के थे। वो पटना एम्स में चर्म रोग विभाग की ओपीडी में दो सौ छत्तीस मरीजों ने इलाज कराया। पीएमसीएच की ओपीडी में चार सौ मरीज आए, जिनमें अधिकांश मरीजों में फंगल संक्रमण पाया गया। यह बीमारी पहले बारिश के दिन में होती थी, लेकिन अब लोग वर्ष भर इससे ग्रसित हो रहे हैं। दो वर्ष के बच्चे से बुजुर्ग तक में संक्रमण बढ़ रहा है। तो फिलहाल आज के अखबारों से तमाम इतनी ही खबरें। कल फिर इसी वक्त मिलेंगे, तब तक के लिए आपसे विदा लेना चाहूँगी। तब तक आप तमाम और भी खबरों के लिए न्यूज़ पीआर के साथ बने रहें। शुक्रिया।